पीम मोदी की हत्या की शाजिस रच रहा है लशकर, खुफिया रिपोर्ट्स में खुलासा आतंकी संगठन लशकरित तैबा एक बड़ी घटना को अन्जाम देने की तैयारी कर रहा है खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वह प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की हत्या की शाजिश रच रहा है आतंकी हाफिस शईद इसके लिए प्लान तैयार कर रहा है खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान आतंकी हाफिस साइद इसके लिए पूरी योजना बना रहा है उसे आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का भी समर्थन हासिल है बता दें कि हाफिस साइद 26 गारम मुंबई हमले का भी मास्टर माइंड है बता दें कि इससे पहले भी एक बार खुफिया रिपोर्ट मिली थी कि लंडन में बैटे हुए कुछ आतंकी प्रदान मंतिरी नरेंदर मोदी और यूपी के सीएम अधिति नाथियोगी की हत्या की साजिश रच रहे हैं इसके बाद सभी को अलेट कर दिया गया था और दोनों की सुरक्षा को पुखता कर दिया गया था हाफिस सईद 31 जनवरी से पाकिस्तान में नजर बंद है अप्रेल में उसकी हिरासत आउदी को तीन और महिने के लिए बढ़ा दिया गया था पंजाब सरकार ने 31 जनवरी को सईद और उसके चार करीबी सहयोगियों अब्दुल्ला उदैब, मालिक जफर इकबाल, अब्दुल रह्मान आदेब और काजी आसिफ हुसैन को आतंकवाद विरोधी कानून 1997 के तहट हिरासत में लिया था सईद की हिरासत अवदी को पंजाब मेंटेनेंट और पब्लिक ओर्डर के तहट बढ़ावा दिया गया था पिछले मैने 28 जुलाई को जारी एक अधिसूचना में पंजाब सरकार के ग्रह बिभाग ने कहा कि संगी ग्रह मंतराले की शिफारिस पर सईद की हिरासत अवदी को और 60 दिन के लिए बढ़ाया जाता है अधिसूचना के मुताबिक सईद और चार अन्न की हिरासत की अवदी की मियाद 27 जुलाई को खत्म हो गई थी धन्यवाद